सर्दी दा मौसम अजेहा हुंदा है कि जैसी खानपान दा ख्याल रखे ता पूरे साल पार दा पोशन एस मौसम विच लेया जा सक्दा है आओ आज बहुत ही स्वादिश्ट ते ताकतवर पिनिया बनाईए जिन्ना नू बढ़ाना वी बहुत ही असान है सच शर्यकाल जी मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत का और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयरवेदिक रसोई लगातार सेहत मन जिन्दगी जौन दी कोशिश कर रहे प्यारी दर्शकांदा मैं निगा स्वागत कर दी है आज असी अपनी रसोई देविच एक बहुत ही स्वादिष्ट पिनिया बना माँगे आओ इस दी पूरी विदी जान दे हां इना पिनिया नो बनान दे लेई सब तो मुक समगरी है आटा इथी जड़ा आटा मैं ले रही हां एच छोलियांदा आटा है काली छोलियांदा आटा तुसी चाहो ता वेशन भी ले सकते हो इस दी मात्रा डेट सो ग्राम लेई है डेट सो ग्राम ही असी गुड ले लेा है गुड नो छोटे टुकड़यां दे विच बरीक कर लेा है ते इस तो बाद डेट सो ग्राम ही असी ड्राइफ्रूट ले रहे हां इस ड्राइफ्रूट दे विच नारियल, काजू, ते बदाम लेा है नारियल नो असी इस तरह छोटे टुकडियां देविच कट लिया है, तुसी अपनी पसांदे ड्राइफ रूट्स ले सकते हो, इस तो इलावा असी ले रहे हैं हां गौंध, ए जड़ी गौंध है ए असी 75 ग्राम यानि के इना सारी समगरी तो अद्धी लई है, जिस तरह बा निया या पंजीरिया नो क्यों तो बिना नहीं बनाया जा सकता, ते लग पाकसान नो बराबर मात्रा देविच्छी क्यों पाना पवेगा, असी इत्थी 1500 ग्राम क्यों ले रहे हैं, इस कड़्ची देविच्छ 50 ml की एकवरी आ जान्दा है, ता मैं तिन वार इस नो पा रह बिल्कुल ही लो फ्लेम ते करना है, इस देविच्छो तूँआ ना निकले, जे तो हाड़े कुल छोल्यां दा आटा ना होवे, तुसी वेसन ले सकते हो, ते जे वेसन भी नहीं वर्तना चौन दे ता तुसी अपनी पसांदा कोई भी आटा ले सकते हो, कणक दा आटा भी लें आजा सकता है, मकी दा आटा, बाजरे दा आटा, जो भी आटा तो हाणनू पसंद है, उन तुसी ले सकते हो, पर जेड़े ज़ादा कीखाना पसंद नहीं कर दे, या जिन्ना नू लग दा है कि एसनी ज़ादा कीखाके बिमार हो सकते हो, तो कणक दा आटा ना हैं, कण तो इलावा कोई भी हो राटा ले सकते हैं क्योंकि उस आरे आटे लग पग सुक्की नेचर दे हुंदे हैं ड्राई हुंदे हैं ते ओना नाल असी जदो की खान दे हां तो नुकसान नहीं करदा शुरुवात विच जदो असी आटा पुन रहे हां ते यह काफी टाइट हुंदा है इसनो हिलोना भी थोड़ा जिया मश्किल हुंदा है पर जिमें जिमें इहें पुनना शुरू हो जाएगा ओमें ओमें हलका हुंदा जाएगा ते असी इसनो असानी नाल हिला सकांगे वैसे पिन्या नो ताकतवर बनाओन लेई असी पिन्याच काफी कुछ मिलाने है पर जिसादा आटा ही ताकतवर होवे ता असी काट चीज्जा भी पालमांगे तामी पिन्या चंगिया बनन गिया चने दा जड़ा आटा है काली छोलियांदा इदे विच केल्शियम प्रोट असी थोड़ा क्यों थे थोड़ी शक्कर या गुड़ ले लवांगे ताँ ए साड़ी शरीर विच वी बैलन्स तरीके नल कम करेगा सानु नुकसान नहीं करदा जदो वी तो हड़ा केलेस्ट्रोल वाद जन्दा है फैटी लिवर दी प्रॉब्लम ओंदी है हाट दी कोई प ज़ार दे विचो डिबबंद के उलेके ओंदी हो ता ओ ज़रूर नुकसान दायक हो सकदा है पर समझन दी कोशिश करो कि नुकसान दायक है तल्या होया मैदा, रिफाइंड ओयल ते गलत तरीके नाल खाना, सही समेते बिना पोक तो खाना खाना, पहला खाना ना पच्या हो बहुत ही ज़्यादा मात्रा दे विच पाणी पीना, पोजन करन लग्यां पेट नू एनना ज्यादा पार लेना कि कुछ देर सा लेना भी ओखा हो जावे, जे एस तरह दियां गलतियां तुसी कर दे हो ता कोई भी ताकतवर पोजन तोहानू नहीं लेना चाहिदा, ति इस दे विच मैं नारियल दी मात्रा ज्यादा लई है ते काजू बदाम थोड़ा काट रख्या है तो तुसी वी अपने हिसाब नाल ले सक दे हो, सर्दी दे विच किसे ना किसे रूप सानू ट्राइफ्रूट जरूर लेने चाहिदे हन, ति सब तो जड़ा चंगा तरीका ह इस नू मैं ग्राइंडर दे विचे सकार के ग्राइंड कार रही है क्योंकि जड़ा नारियल है, एक इसे इमाम दस्ते चंगी तरा ग्राइंड नहीं हुंदा, ते जी असी कार विच बच्या नू देना है या बजुरगा नू देना चौन दे हां, जिनना दे दान थोड़ी थोड़े रह जान, ड्राइफ्रूट गरम हुंदा है, ताकतवर बहुत हुंदा है, पर रुखा हुंदा है, जदो सी पंजीरी या पिनिया दे विचे इसनू पॉन दे हां, तै की दे विच रोस्ट हो जानदा है, तै एदा जड़ा रुखा पन है, वो खतम हो जानदा है, इस तरह दा ड्राइफ्रूट सानू बहुत ज्यादा ताकत दिन्दा है, पचन दे विच असान हो जानदा है, साड़ी रोग प्रतिरोधक समरथ्था नू भी वदाउनदा है, शरीर नू मजबूत बनाउनदा है, बहुत सारे अंटी आक्सिदेंट्स, तै इस तरह दे मिनर खुराक देना शुरू कर देओ, कई वार चश्मा उत्तर भी जानदा है, ति जे ना उत्तरे ता उनना दा नंबर बिल्कुल नहीं वद्दा, ओ उत्थे ही स्टेबल हो जानदा है, जदो की छोटे बच्चया नू जदो चश्मा लग जाए, ता ओ उनना दे जवान हुंदि लिया है, तो इसनों हिलोना जिलोना बहुत सुखा हो गया, पर बहुत ही ड्राइज लाग रहा है, सुखा सुखा है, इसनों सी पुन्न दे जा मांगे, जिमें जिमें पुन्नी जाएगा, इस दे विच की दुबारा रिलीज करना शुरू कर देगा, जिमें की ओ छड़ना इस दार रांग भी काफी बदल जाएगा, खुश्बु दे विच जड़ा कच्चा पन है, वो खतम हो जाएगा, ता आटा पुन्न जाएगा, आटा चाहे है असी डेट सो ग्राम लेया है, फेर भी इसनों अद्धा कंटा लाग जाएगा पुन्ननते, क्योंकि छोले आटा बाकी अलग लग आटे जड़े ने अपनी टाइम होंदा है किसे नो ठोड़ा काट भी लाग सकता है, जिसना सूजी पुन्निये तो बहुत जल्दी हो जान्दी है, पर छोले आटे नो थोड़ा टाइम लाग जान्दा है, ते बहुत जडूरी है कि असी असनों चंग इतना पुनिये क्योंकि नेता साड़ी जड़ी सारी मेनत है खराब हो सकती है जे हलका जावी एहे कच्छा रहे जे देखो हुन वीक मिंट हो गए हन ते आटे दा जड़ा टेक्स्चर रहो इस तरह दा हो गया बिल्कुल पहला नालो बदल गया रंग भी काफी गैरा पूरा हो गया ह ते इसने कीवी छड़ देता है असी इसनों हिलांदे रवांगे हले होर पुननन्दी लोड है ते इस दा कच्छा पन जेड़ा है उन्हों चेक करन लेए थोड़ा जाटा लेके उस देविच शक्कर मिलाके असी चक के जरूर देखांगे जे एहे तालू नों चिपकदा जे तो हानू गोंदे थोड़ी थोड़ी टुकड़े पसांद हन तत उसी बिना पीसे वी इन्ना दिवर्तों कर सकते हो असी गोंद नू हले तक इस देविच नई मिलाया ते नाई असी गोंद नू पुन्या है एस करके जदो सानुए लगगे कि असी आटे नू आठ तो दा कि गोंद एदे विच चंगी तरह फुल के पक जाएगी होन असी तिन तो चार मिनिट इस नू लगातार हिलोंदे जावांगे गोंद चंगी तरह फुल जाएगी गोंद नू खान तो पहला क्योंच पुनना जरूरी हुंदा है जे असी उस्ते पूरे फाइदी लेना चौन है जे ज्यादा मोटी वाली होवे तो तुसी उसनू पहला थोड़ा जा कुट सकते हो गोंद खान दे बहुत ज्यादा फाइदे हन पहला ता इस आड़ी रोग प्रतिरोदक सम्रथा नू भी वदाउंदी जेड़े इस तरह निया चीज्यां खान उन्ना नू जल्दी नाल जुकाम, बुखार, अलरजी जेड़ी है किसे तरह नई होंदी जिनना नू बहुत ज्यादा अलरजी रहन दी है उन्ना दी इम्म्योनिटी लो हुंदी है इस करके अपनी इम्म्योनिटी ती आसी काम करिये ता आसी छेती बिमार नहीं हुंदे दूसरी चीज है कि एदे अं पर असी इस नू हुन थोड़ा क्रश करना है तक क्रश करन दे लई असी एक मैशर दी वर्तो करांगे है जिस दे नाल असी चंगी तरह जिनना हो सके मैश कार दे लगपग मैश हो जावेगी क्योंकि जदो कीदे विछे फुल जान दी है यह बहुत ही क्रिस्पी ते क्रंची जी हो जान दी है ते बहुत असानी नाल इहे एकसार हो जाएगी गोन नो असी जिननी देर क्रश कर दे हां, नाली नाल असी अपनी पहला वाली चर्चा नो अग्य विदा आंदे हां इस रेसिपी दे हेटावी बहुत सारे कमेंट आनगे जिनना दा जिसना हाई बीपी है, हाई केलेस्ट्रोल है कि असी इसनो खा सक दे हां जो बिमार हां, जिनननों हाट दी दिक्कत है, केलेस्ट्रोल दी प्राबलम है, कि यो क्यों खा सक दे हां, बहुत ही आमज्या प्रशन है जवाब इसता बहुत सौखा है, जिस वक्त तो हानू बहुत तेज पुख लगी है, ते तो हाड़े कुल जो पोजन है, ओ बहुत ही वद्या तरीके नाल शुद्ध बनेया होया है, तथ उसी ओ पोजन लै सक दे हो सानू हर पोजन दी तसीर पता होनी चाहिदी है, ए गरम है, ए ठंडा है, सानू ए पता होना चाहिदा है, ए पोजन पचन विच पारी है, ए हलका है, पारी पोजन असी रात नू नहीं लैने, ते हलका पोजन रात लई बनेया होया है, मौसम द्यनुसार सानू तसीर जानना जरूरी है टाइम नाल पोजन नहीं करना पुख दे नाल पोजन करना है पुख नहीं लगी ता एक गराईं वी कोई चीज नहीं मूच पॉणी मुटापा केलेस्ट्रोल पीसी ओडी थाइराइड या हाई बीपी कदी वी क्योग हान नाल नहीं आंदे सगों गलत वेले गलत त सौफ थे थोड़ी अजवयन लई है दोग चम्मच सौफ दे पाए हन एक चम्मच अजवयन पाई है तुसी अपने स्वाध अनुसार पा सकते हूं ते हुन नाल ही असी इस देविच ड्राइफ रूट पा देंगे ड्राइफ रूट नो भी असी दो तो तिन मिनट लई रोस हो जानगे ते इनना दा कच्चापन भी बिल्कुल चला जाएगा वधिया तरीके नल लगातार चलौंदे हो यसी इसनों पुन्नागे इस दे नल सारा मिक्स्चर भी एक सार हो जाएगा ते सब कुछ एक दूजे नल राल मिल जाएगा चाहे गोंध है चाहे आटा है चाहे पुराने समया विच साड़े कोल कोई सहूलत नहीं सी ना गैस सी ते ना फ्रिज सी इना दोवा चीजा ने साड़े खान दी आदत नू बहुत ही ज्यादा विगाड के रख दिता हुन गैस है जदों जी करदा है असी कुछ ना कुछ बना लेंदे हां पहला चुल्ले सी बाल करन दी आदत पा दिती ते बहुत कुछ बना बना के असी उस दे विच स्टोर कार लेंदे हां ते असी जदों पुख लग दी है जदों पुख नहीं जदों सानू क्रेविंग हुन दी है जदों याद आदा है कि कुछ खा लेगे बस असी उससे वेले बिना पुख तो बिन सोचे समझे पूरा दिन ही कुछ ना कुछ खान दे रहने हैं एक कारण है साधियां बिमारियां दा ते जेड़ा असी पूरा दिन कुछ ना कुछ खा रहे हैं उस दे विच बौता करके मैदे दे बिस्कुट केक या ब्रेड इस तरह दिया चीज़ा हुं दिया हन या फिर रेट में काम करने शुरू कर दिते पुराने बजुर्ग खांदे थोड़ा सी तुर्दे फिर्दे ज्यादा सी अगला पूजन कदो मिलूगा उनन वस गल्दी पर वह उंदी ही नहीं सी अज असी जे उनना दी जंदगी नू देखते हां तब बहुत सोच दे हां कि उनने उननों पुखिया लालच है ही नहीं सी ओ किसे चीज दे मगर दोड़ दे नहीं सी पर असी लगातार दोड़ दे जा रहे हां इस करके चिंता वी साधियां बिमारियां दा बहुत वड़ा कारण बन गया है हुन पंजीरी जेडी है साधि बिलकुल रेडी है अखीर ते असी गुड़ पा देना है इस दिविच ते ए जड़ा गुड़ है पॉंदियां ही असी यास नों बंद कर दे आंगे ते इस गरम गरम मिक्स्चर दे विच गुड़ अपने आप ही मेल्ट हो जावेगा थोड़ा जैसी मैशर दा इस्तिमाल कार लवांगे इसनों क्रश करन दे ल ऐड़ा नाशता ही है तुसी अपने दूद घयरा नाल इसनों लै सकते हो फिर तुसी नाशता करन दी तो अनू जरूरत नहीं है दो वक्त दा पोजन जेड़ा है बहुत है तुसी जे दो पिन्निया खान दे हो ता एक वक्त दी रोटी नालवी तो हड़ा गुजारा हो बच्चे जेडे हन उनना दी मात्रा वैसे ही बहुत काठुन दी है ऊथोड़ा ज़ा खाना खाके राज जान दी हन ते फिर पज़्जे फिर दे हन छुटीयां दा टाइम है खेड़ दे हन उननु वारवार पोख लग दी है उनना नू इसे इस तरह नी रेसिपी बहुत ज्या करता है कई बच्चें दा हाजमाग्य है वह बहुत थोड़ा हुंदा है तो उनननों तुसी थोड़ी भी दे सकते हो जे आसी छोटा छोटा बदलाव कर दें हैं जिसत्रां के एसी खांड दी जगां गोडिया शक्कर पाला है ते आठा जेडा है असी कनक दी जगां दूसरा आ नाल ही जिड़ा क्यों है बेशक साधेकोल ना होवे असी थोड़ा थोड़ा बचा के ही एनना कठा कर लेगे ता इस दे विच ओ पाईए ता ए पंजीरी जिड़ी है पिन्या दवाईदा कम कर दिया हन ते बहुत वधिया बन जान दिया हन मात्रा अनुसार लेंदे हो ता चाह तो गरम-गरम होवे ओधों ही पिन्य वट्टी जाएगी जिनना कसी गरम-गरम चात पा सके जित वह नू लगगे कि पिन्यी तियार करदे करदे हलका ठंडा हो गया तो तुसी इसनू सिम गैस ते एक मिनट हो राख सकते हो ते फिर जदो गरम हो जेगा तो फिर इदी पिन् नहीं कर दी पर मैंनों आपनों भी लगदा है कि जादा हेल्दी है जी बच्चे रोटी नहीं भी खान देता कोई गाल नी एक पिन्नी वी ओदे लेता एक रोटी दा ही काम करेगी बेटा है वो बड़ा है आठक साल दा ओ थोड़ा जे नक्रा करदा है चीजां छेती नहीं पर ए पिन्निया उन्नों भी बहुत जादा स्वाद लगई है तो थोड़ी साटिस्फेक्शन हुन दी है जदो बच्चे खुशों के खालन दी है तो अज दी रेसिपी उमीद कर दी हां कि तो हान्नों पसांद आई होएगी ते तुसी भी अपने कारविच जरूर बनाओग आज असी पिन्या बढ़ान दे नाल नाल चर्चा कीती कि साड़ा पोजन किस तरह दा होना चाहिदा है यह बहुत जरूरी है जानना साड़िली असी बिना सोचे समझे अपने पोजन देविच बदलाव कर रहे हां ति बिना सोचे समझे दवाईयां खा रहे हां तुसी अप तक ले सच्छिर्यकाल